शहर के बेलतरोड़ी पुलिस थाना अंतर्गत प्रॉपर्टी विवाद में पति ने पत्नी को पत्थर से हमला कर मौत के घाट उतार दिया, जिससे परिसर में सनसनी मच गई। घटना की जानकारी मिलते ही बेलतरोड़ी पुलिस ने मौके पर पहुंचकर आरोपी को हिरासत में लिया है।
बेलतरोड़ी थाना अंतर्गत एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जहां पति ने ही पत्नी की पत्थर से कुचलकर हत्या कर दी। दरअसल मौके से एक व्यक्ति ने पुलिस स्टेशन बेलतरोड़ी में फोन कर जानकारी दी कि बाजू के प्लॉट पर पति पत्नी में विवाद हो रहा है। पुलिस स्टाफ तुरंत घटनास्थल के लिए रवाना हुआ। जब घटनास्थल पर पहुंचे तो पाया कि पति अपनी पत्नी की हत्या कर चुका था। पुलिस ने मौके से आरोपी बेलतरोड़ी साकेत नगर निवासी बाबा राव नागपुरे को हिरासत में लिया है। ये घटना आज दोपहर 12 बजे के करीब की बताई जा रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक महिला सैजाबाई बाबूराव नागपुरे ये आरोपी की दूसरी पत्नी है। साकेत नगर स्थित जो घर है वो महिला के नाम पर था। इनके कुछ खेत जमीन भी है जो कि महिला के ही नाम पर थी। कुछ समय पहले पति को महाड़ा स्कीम के तहत शिवन गांव पुनर्वसन में 3000 स्क्वायर फीट जमीन मिली थी। इस जमीन को अपने नाम पर करने की वजह से दोनों के बीच आए दिन लड़ाई होने लगी। पत्नी ने छह माह पूर्व ही पति को घर से निकाल दिया था और अभी दो दिनों से ही महिला इस प्लॉट पर जाकर साफ सफाई कर अपने नाम का बोर्ड लगाने की फिराक में थी, तो पति ने प्लॉट पर जाकर इसकी सूध ली। इसी दौरान दोनों के बीच लड़ाई हुई तो पत्नी ने पहले पति पर चाकू से वार किया। बीच बचाव में वो नीचे गिरी तो पति ने पत्थर मार दिया। उसी समय महिला की मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर एसीपी, डीसीपी समेत बेलतरोड़ी पुलिस स्टाफ पहुंचे। हालांकि आरोपी बाबूराव नागपुरे को बेलतरोड़ी पुलिस ने हिरासत में लेकर धारा 302 के तहत हत्या का मामला दर्ज किया है।
अ, एक कॉल फोन कॉलद्वारे माहिती मिळाली की अ, का अ, पतीने अ, पत्नीला द डोक्यात दगड घालून म- मारलेला मारण्याचा प्रयत्न केलेला आहे. त्या घटनेवरून त्या माहितीवरून आम्ही घटनास्थळी आलो. तिथे अ, शैजा बाबाराव वान नागपुरे अ, ही प्लॉट नंबर अ, पुनर्वसन शिवणगाव पुनर्वसनचा प्लॉट आहे. त्या प्लॉटच्या अ, वादावर दोघां पती पत्नीमध्ये वाद होता आणि पतीने दगड घालून अ, महिलेला मारला आहे. पुढील तपास करीत आहोत. अ, सध्या आरोपी ताब्यात आहे. त्या पतीला अ, पुनर्वसनमध्ये हा प्लॉट मिळाल्याची माहिती आहे, प्राथमिक माहिती. आणखी अ, अतिरिक्त माहिती तपासादरम्यान पुढे येईल.
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।